दो कटोरी सूजी, फूल गोभी, शिमला मिर्च, दो से तीन टमाटर बारीक बारीक कटे हुए, हरी मिर्च अपने स्वाद अनुसार ले सकते हैं आप इसको, मगर ये मैंने सात आठ हरी मिर्च ली है। और तीन बारीक कटे हुए प्याज, या इसको हम चॉपर में चॉप भी कर सकते हैं, मैनुअल चॉपर में। और इसमें आप कोई भी सब्जी अपने हिसाब से डाल सकते हो, जैसे आपको अच्छी लगती है। इसमें गाजर भी डल सकती है, मगर गाजर मेरे पास अभी अवेलेबल नहीं है। तो बस अब मैं इसे बना रही हूँ कि इसको, इसका जो बैटर है कैसे तैयार किया जाता है। तो ये डालिए मैंने दो कटोरी सूजी। तो इसमें अब हम डालेंगे ये एक कटोरी दही। दही को मैंने फेंट लिया है। ये डालेंगे हम इसमें जीरा, लाल मिर्च आधा चम्मच और एक चम्मच नमक। बाकी आप नमक अपने स्वादानुसार भी ले सकते हैं। और फिर हम इसे करेंगे मिक्स। अब हम इसमें डालेंगे थोड़ा सा पानी, जो कि इसका पतला सा बैटर रेडी हो जाए। इसका जो बैटर है ज़्यादा पतला नहीं होना चाहिए, ना ज़्यादा टाइट होना चाहिए, गाढ़ा। हम थोड़ा सा पानी और डालेंगे क्योंकि इसे हम रेस्ट के लिए आधे घंटे के लिए छोड़ेंगे, जिससे कि क्या है, सूजी थोड़ा पानी सोख लेती है।
अब हम आधे घंटे के लिए इसको रेस्ट के लिए छोड़ देंगे, जिससे कि सूजी पूरे तरीके से फूल जाएगी।
Hello Friends, आपका मेरे चैनल में स्वागत है। तो यहाँ पे मैंने पूरी प्रिपरेशन कर ली है। तो आज मैं बना रही हूँ ब्रेड पिज़्ज़ा। तो ये बिल्कुल पिज़्ज़ा की तरह बनता है। तो मैंने सब कुछ कर लिया था, बैटर मिला लिया था, तो रेडी था। तो बस अब मैं, मैंने सोचा कि चलो अपना तवा गरम कर देते हूँ। उधर मैंने चाय रख दी है और फिर क्या होता है, बिल्कुल बनाने में आसान होता है, बस थोड़ी सी जो तैयारी करने में टाइम लगता है, इसकी जो सब्जियाँ वगैरह डलती है उसी में टाइम लगता है, बनते हुए बिल्कुल भी टाइम नहीं लगता है। और आज बड़ी बोल रहे थे ये लोग कि वो चीज़ बनाओ, तो ये चीज़ जो मेरे बड़े वाले दीदी है उन्होंने वहाँ पे बनाई थी, तो आज मैं फ़र्स्ट टाइम बना रही हूँ। तो दिमाग में ये भी चलता है ना कि कैसे बनेगा कैसा नहीं बनेगा, पर बहुत अच्छा बनता है ये चीज़। हमने खाया तो था मगर बनाया था, खाने और बनाने में बहुत फ़र्क होता है। तो फ़र्स्ट टाइम कोई चीज़ बनाते हैं तो थोड़ा सा मन में लगा डर सा रहता है कि पता नहीं कैसे कोई चीज़ बनेगी, मगर ये बहुत अच्छी बनी थी। तो मैंने जो ब्रेड के ऊपर सारे जो ये बैटर था उसको स्प्रेड कर दिया है और तवा हमारा गर्म हो गया था और उसके ऊपर मैंने घी फैला दिया था ताकि जो ये ब्रेड है ना नीचे नीचे ना लगे और जले ना। तो मैंने जो इसकी फ्लेम थी वो मीडियम फ्लेम कर दी थी जब तवा गर्म हो गया था। तो इसे बनने में थोड़ा सा क्या होता है कि मीडियम फ्लेम पे बनाएँगे तो ये बहुत अच्छा क्रिस्पी बनेगा और थोड़ा सा टाइम लगता है बनने में, ऐसा नहीं है, पर बहुत जल्दी बना, परांठों से परांठे से ज़्यादा जल्दी बनती है ये चीज़। तो फ्रेंड आप लोग भी इसे बना के देखिएगा। तो आज संडे है ना, तो घर में क्या होता है कि छुट्टी होती है तो इतनी जल्दी नहीं होती लगी हुई। तो इन्होंने कहा कोई बात नहीं, थोड़ा टाइम लग जाए तो कोई बात नहीं है, मगर आज हम वही खाएंगे। तो मैंने कोशिश की है, मगर मेरी कोशिश सफल हो गई और आज मैं बहुत खुश हूँ कि इन लोगों ने बहुत तारीफ़ की कि बिल्कुल वैसा ही बना है जैसे मासी ने बनाया था। तो मन में खुशी होती है कि चलो हमारी जो मेहनत है ना थोड़ी रंग लेके आई है। तो आप लोग भी आइएगा ब्रेकफास्ट करने के लिए, गर्मा गर्म ब्रेकफास्ट, और आप लोग ज़रूर बताइएगा और मुझे कमेंट बॉक्स में ज़रूर लिखिएगा कि आपने बनाया या नहीं बनाया या कैसे बना है, या आपको ये कैसे लगी ये चीज़। तो कुछ नया बनाने की कोशिश की है। सब लोग अच्छी तरीके से अच्छा बनाते हैं, मगर मेरे बनाने का ये तरीका है। तो मैं बताना चाहती हूँ कि हमने ये चीज़ बनाई क्योंकि डेली रूटीन है, तो डेली रूटीन का तो बताना ही पड़ता है। तो ये है हमारा रेडी जो ब्रेकफास्ट है। और ब्रेकफास्ट करने के बाद मैंने सोचा कि चलो आज मैं थोड़ी सी ना DeepCleaning कर देती हूँ अपने मतलब ड्राइंग रूम की। तो क्या है, ये जो मैंने नया पीछे स्टैंड बनाया है, ये हमारा वॉश बेसिन आया था, जो उसका नीचे वाला पार्ट होता है उसका डिब्बा था। तो पहले मैं सोची थी इसको कैसे किस तरीके से यूज करूँ, अभी मैंने पूरे तरीके से डेकोरेट नहीं किया, मगर मैंने सोचा कि वहाँ पे डस्ट वगैरह पड़ती रहेगी तो थोड़ा तब तक मैं ऐसे ही रख दूँ। तो मैंने इसको रखा है और इसके बीच में दो तीन ईंटें रखी है ताकि ये नीचे ना गिरे और उसके ऊपर एक आइसक्रीम का जो नीचे वाला गत्ता तो वो रख दिया और उसके टेबल क्लॉथ रख के टेडी बियर और और चीज़ें मैंने रख दी जो कि कॉर्नर में बहुत ही सुंदर लग रहा था। मतलब हम छोटी छोटी चीज़ों से बिना खर्च के हम चीज़ें बना सकते हैं घर में। ऐसा नहीं है कि हमें हर एक चीज़ खरीदनी है और कुछ भी करना है, जो हमारी चीज़ घर में बेकार की चीज़ें होती है उसको भी हम यूज़ में ला सकते हैं, ऐसी बात नहीं है। तो बस मैंने सोचा कि चलो अब मैंने कॉर्नर तो मैंने चेंज कर दिया है, मगर मैं अपने सोफ़ों की साइड भी थोड़ी चेंज कर देती हूँ। तो क्या किया कि मैंने वो वाले सोफ़े उधर रख दी है चेयर और जो दूसरी सिंपल चेयर जो वो साइड में रख दी और एक जो रूम में रखी थी मैंने चेयर वो भी मैंने इधर ही रख दी थी। तो क्या होता है घर में कोई चेंजेस होते हैं ना तो देखने में मतलब घर नया नया सा लगता है और माइंड भी थोड़ा अच्छा रहता है कि घर में कुछ चेंज हुआ है। मतलब जैसे हम लोग नए घर में जाते हैं ना थोड़ी सी उस तरीके की फीलिंग आती है। तो बस महीने डेढ़ महीने में मैं कुछ ना कुछ चेंजेस घर में करती रहती हूँ। कभी वो चीज़ इधर से उधर कर दी, उधर से इधर कर दी, तो मतलब मुझे बहुत अच्छा लगता है और बहुत से लोग करते हैं, ऐसे नहीं है। तो मैं कुछ आगे भी कुछ करवाना चाहती हूँ, मगर मैं यहाँ पे ये सेटिंग देख रही कि ठीक है नहीं है, मगर मैंने सोचा कि उधर की चेयर भी मैं लेके आती हूँ। और फिर मैंने जब हमारी पूरी सेटिंग हो गई ड्राइंग रूम की तो मैंने सोफ़ा कवर भी चेंज कर दिए, क्योंकि गर्मी का मौसम आ गया है तो सर्दियों में मैं डार्क सोफ़ा कवर बिछा देती हूँ और गर्मियों में थोड़े से मैंने लाइट सोफ़ा कवर बिछाए हैं, जो देखने में भी मतलब थोड़ी ठंडक सी होती है। गर्मियों गर्मियों में डार्क कुछ बिछाओ ना तो थोड़ा सा अजीब सा लगता है, क्योंकि रूम्स भी अगर बहुत बड़ा रूम होगा तो थोड़ा चलता है, मगर छोटे रूम्स में बिल्कुल भी नहीं चलता है। तो ये बिछाए मैंने सोफ़ा कवर, तो सारे मैं चेंज कर दूंगी और फिर इसे कल वॉश कर दूंगी, क्योंकि संडे का दिन होता है, मैं नहीं चाहती कि सारा दिन हम बिजी रहे, थोड़ा इंजॉय भी करना चाहिए संडे को। तो ये लोग गए हैं मार्केट कुछ सामान समून लेने के लिए, तो मैंने सोचा कि चलो तब तक मैं अपना ड्राइंग रूम ही साफ़ कर देती हूँ। अम्मा जी को मैंने नहला दिया था और नहलाने के बाद जब उनको नहला देते तो एक बहुत बड़ा हमारा काम हो जाता है कि उनको नहला दिया, फिर वो आराम से लेट जाएंगे, उसके बाद हमारा सारा काम चलता है। वो उधर गए तो घर पूरा खाली इस टाइम पड़ा हुआ है, तो खाली घर में सफाई करने का कुछ और ही मतलब आसानी से हो जाता है, वरना कोई इधर उधर या कोई पोछा लगाए चप्पल लगा के चले तो थोड़ा अजीब सा लगता है। जब सूख जाए तो ठीक है। वैसे हमारे घर के अंदर की चप्पलें होती है, अंदर ही होती है, बाहर की बाहर होती है, क्योंकि सारे क्रम्स वगैरह होते हैं। तो कई दिनों से घर में सफाई नहीं की, तो देखो पीछे जो विंडो है ना वो रोड की साइड खुलती है, तो कई बार जब खुली होती है तो पूरी डस्ट इस पर मतलब लग जाती है। तो मैंने सोचा कि चलो आज इसकी ग्रिल्स वगैरह भी मैं साफ़ कर देती हूँ। उसके बाद अम्मा जी यहीं पे लेटते हैं तो इसको विंडो को मैं बंद कर दूँगी। तो बस यही हमें चल रहा था। हर एक लेडीज़ का यही होता है ना कि चलो जी थोड़ा सा टाइम मिला तो घर की सफाई वगैरह कर लेते हैं। तो ये होली की भी एक तरीके से सफाई चल रही है। कोई भी फंक्शन वगैरह आता है या कोई फेस्टिवल होता है तो मन करता है ना घर में कुछ सफाई की जाए, वो की जाए। तो थोड़े कर्टन भी मैंने मैं निकाल दूँगी और कर्टन को भी मैं वॉश कर दूँगी। तो बस ये ड्राइंग रूम की हो चुकी है हमारी सेटिंग। और बस यहाँ पे मैं पोछा लगा रही थी तो थोड़ा नीचे झुकना पड़ता है, तो मुझे थोड़ा बैठ के पोछा लगाना अच्छा लगता है। ऐसा नहीं है कि हम वाइपर से नहीं या किसी और चीज़ से नहीं कर सकते, मगर जब तक होगा तब तक मैं तो मैं अपने आप ही काम करूँगी। तो सारा काम मेरा अपने आप ही होता है, विदाउट मेड होता है। और क्या होता है, हमें किसी का इंतज़ार भी नहीं करना पड़ता है कि हम कब आएंगे वो कब नहीं, तो पूरा घर हमारा गंदा पड़ा होता है सारा दिन। मैंने कई लोगों के घर में जो हेल्पर होती है जी तीन बजे आ रही है, चार बजे तक घर की सफाई हो रही है। तो मेरा घर तो सुबह ग्यारह बजे तक पूरा नीट एंड क्लीन होता है और उसके बाद होता है हमारा अपने लिए टाइम। तो फ्रेंड्स, अगर आपको मेरी वीडियो थोड़ी सी भी अच्छी और यूज़फुल लगी हो तो प्लीज़ इसे लाइक, शेयर और कमेंट कीजिए और सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा, जिससे कि आपको मेरी वीडियोज़ की सारी नोटिफिकेशन मिल जाएगी। Okay, bye bye.